Hello friends, welcome to my channel Apni Rasoi. आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही टेस्टी सब्जी की रेसिपी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं।
तो मार्केट में आजकल टमाटर बहुत ही महंगे मिल रहे हैं, बहुत जगहों पे तो टमाटर मिल ही नहीं रहे हैं। तो आज मैं बिना टमाटर की सब्जी की रेसिपी लेके आई हूँ और इस सब्जी में सिर्फ टमाटर ही नहीं, मैंने तो प्याज और लहसुन भी नहीं डाला है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो एक कटोरी हमने यहाँ पे सोयाबीन की बड़ी ली है और पाँच हमने मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू लिए हैं। आलू को छील लेंगे और इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। साथ ही हमने गैस पे पानी चढ़ा के रख दिया है। जब पानी बॉयल होने लगे तो उसमें हम सोयाबीन की बड़ी को डाल देंगे। गैस को बंद करके उसके बाद इसे हम ढक के छोड़ देंगे चार पाँच मिनट के लिए, ताकि ये सोयाबीन की बड़ी अच्छे से फूल जाए। साथ ही हमने लिया है यहाँ पे पत्ता गोभी, छोटा साइज का था, आधा लिया है पर आधा यूज नहीं कर रहे हैं, आधा का आधा यूज करेंगे। तो इसे हम ग्रेट कर लेंगे। और हमने हलवाई से सीखा था ये, जब हमारे यहाँ पूजा पाठ में बिना प्याज लहसुन की सब्जी बनती थी तो हलवाई लोग प्याज की जगह ये पत्ता गोभी यूज करते थे। बिल्कुल भी सब्जी में पता नहीं चलेगा कि आपने प्याज नहीं डाला है, बहुत टेस्टी सब्जी बनती है। तो सोयाबीन की बड़ी को हमने दो बार अच्छे से ठंडे पानी से धो लिया है और अब इस तरीके से हम पूरा पानी अच्छे से निचोड़ के इसे ले लेंगे। तो मुझे ये साइज में बहुत ज़्यादा बड़ा लग रहा था तो इसे हमने बीच से कट कर दिया था, पर कोई ज़रूरी नहीं है कि आप भी इसे कट करें, आप इसे ऐसे भी रख सकते हैं या फिर आप भी इसे कट कर सकते हैं। तो सारे बड़ी को हम इसी तरीके से कट कर लेंगे और एक अच्छा सा हम फ्रेश सा इसके लिए मसाला बनाएंगे। तो एक चम्मच हमने यहाँ पे साबुत धनिया लिया है, तीन लाल मिर्ची ली है, भून लेंगे इसे हल्का सा। आधी छोटी चम्मच हमने सौंफ डाला है और एक तेज़पत्ता डाला है। इसे भून के हम ठंडा करके पीस लेंगे। तो प्याज लहसुन टमाटर कुछ भी नहीं डाल रहे सब्जी में, तो थोड़ा सा फ्रेश मसाले होने चाहिए। तो इसे हम भून लिए और इसे निकाल के ठंडा करके हम इसे पीस लेंगे। फिर उसी पैन में हमने यहाँ पे दो तीन चम्मच सरसों का तेल डाला है। तेल गर्म हो जाने पे इसमें हम डालेंगे जीरा। जीरा थोड़ा सा भुन जाए तो इसमें हम आलू डाल देंगे और आलू को अच्छे से हम फ्राई करेंगे। तो आलू जब थोड़ा भुन जाएगा तो उसी में हम सोयाबीन डाल देंगे और साथ में ही आलू और सोयाबीन को अच्छे से भून लेंगे। तो एक बार मेरे तरीके से aloo soyabeankisabji को बनाकर देखिएगा, आपको बहुत ही टेस्टी लगेगा। आप सोयाबीन नहीं भी डाल सकते, सिर्फ आलू की सब्जी बनाना चाहें तो वो भी बना सकते हैं इसी तरीके से। तो ये आलू सोयाबीन भुन गया था तो हमने निकाल लिया और उसी पैन में फिर से दो तीन चम्मच तेल डाल दिया है। तेल गर्म हो गया तो हमने इसमें डाला है जीरा, हरी मिर्च और अदरक। जब ये तीनों चीज़ें अच्छे से भुन गई तो इसमें हम ग्रेट किया हुआ वो पत्ता गोभी डाल देंगे। अगर आप सब्जी ज़्यादा मात्रा में बना रहे हैं तो पत्ता गोभी थोड़ा ज़्यादा ले लें। तो इन्हें हमें अच्छे से भुनना है, बीच में हम इसे ढक देंगे।
तो ये पत्ता गोभी इतने अच्छे से गल जाता है कि बिल्कुल भी नहीं पता चलता है कि सब्जी में आपने पत्ता गोभी डाला है। तो ये पत्ता गोभी थोड़ा भुन गया तो इसमें हमने हल्दी पाउडर डाला, थोड़ी सी काश्मीरी लाल मिर्च डाली है और ये जो हमने मसाला पीसा था वो डाल दिया। मसाला को हमने हल्का सा मोटा रखा था, देखने में थोड़ी सी अच्छी लगती है। थोड़ा सा पानी डाल दिया हमने ताकि मसाले जले नहीं और इसे हम अच्छे से भून लेंगे। बीच में इसे ढक भी देंगे ताकि पत्ता गोभी थोड़ा सा गल भी जाए। तो ये देखिए, जब ये मसाले अच्छे से भुन जाएंगे तो हम इसी में आलू और सोयाबीन डाल देंगे और साथ में दो तीन मिनट तक उन्हें मसालों के साथ भून लेंगे। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और साथ ही साथ इन्हें भून लेंगे। तो अगर आप सूखी सब्जी रखना चाहते हैं आलू सोयाबीन की तो इस तरीके से भी रख सकते हैं, पर मैं ग्रेवी वाली सब्जी बना रही हूँ तो इसमें पानी डालूंगी। थोड़ा सा गरम मसाला डाल देंगे और पानी डाल देंगे। उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, ढक के पाँच से छः मिनट तक पकाएंगे। थोड़ी सी धनिया पत्ती हमने डाल दी और ये देखिए पाँच मिनट के बाद इस सब्जी की रंगत देखिए, बिल्कुल भी नहीं लग रही है कि इस सब्जी में प्याज, लहसुन और टमाटर नहीं डाले गए हैं। तो बिना प्याज, लहसुन, टमाटर के जब इतने अच्छे से सब्जी बन जाएंगे तो फिर टमाटर की क्या चिंता करनी है आपको। तो बस इसे रोटी, चावल किसी के साथ भी खाइए, बहुत यम्मी लगती है। रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें। मैं आपसे फिर मिलती हूँ, बाय बाय।